कार्तिक अमावस्या पर 12 नवंबर 2023 को दिवाली पर्व धूमधाम से मनाया गया। अब इसके 15 दिन बाद कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली मनाई जाएगी। देव दीपावली पर्व को लेकर ऐसी मान्यता है कि इस दिवाली को सिर्फ मनुष्य ही नहीं बल्कि देवतागण भी दीप जलाकर खुशी से मनाते हैं। इसलिए इसे देव दीपावली यानी देवताओं की दीपावली कहा जाता है। इस दिन देव दीपावली और गुरु नानक जयंती भी मनाई जाती है। देव दीपावली 2023 तिथि। देव दीपावली का पर्व कार्तिक पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, जो कि इस साल 27 नवंबर 2023 को है। इस बार देव दीपावली रविवार 26 नवंबर 2023 को देव दीपावली मनाई जाएगी। दिवाली के 15 दिन बाद क्यों मनाई जाती है देव दीपावली? देव दीपावली यानी देवताओं की दीपावली। देव दीपावली मनाए जाने को लेकर कई कथाएं व मान्यताएं प्रचलित हैं। इन्हीं में एक कथा प्रचलित कथा के अनुसार कार्तिक महीने की पूर्णिमा तिथि को भगवान शिव ने त्रिपुरासुर नामक राक्षस का वध किया था। नरकासुर का वध कर उन्होंने देवताओं को उसके आतंक से मुक्त कराया था। त्रिपुरासुर के आतंक से मुक्त होने की खुशी में सभी देवताओं ने काशी में अनेकों दीप भी जलाकर उत्सव मनाए थे। इसलिए हर साल इसी तिथि में यानी कार्तिक पूर्णिमा और दिवाली के पंद्रह दिन बाद देव दीपावली मनाई जाती है। देव दीपावली का महत्व। देव दीपावली या कार्तिक पूर्णिमा हिंदू धर्म का सबसे शुभ दिन होता है। इस दिन लोग पवित्र नदियों में स्नान करते हैं, दान पुण्य करते हैं और दीपदान करते हैं। खासकर काशी और गंगा घाट किनारे इस दिन खूब दीपदान किए जाते हैं। देव दीपावली पूजा विधि। देव दीपावली के दिन सुबह जल्दी उठकर नदी में स्नान करें। यदि किसी कारण नदी स्नान संभव न हो तो आप नहाने के पानी में थोड़ा गंगाजल मिलाकर भी स्नान कर सकते हैं। इसके बाद साफ सुथरे कपड़े पहनकर सूर्यदेव को अर्घ्य दें। इस दिन भगवान गणेश, शिव जी और विष्णु जी की पूजा करनी चाहिए। पूजा में हल्दी, कुमकुम, चंदन, अक्षत, सुपारी, मौली, जनेऊ, दूर्वा, पुष्प, फल और नैवेद्य अर्पित करें और फिर धूप दीप जलाकर आरती करें। इस दिन सुबह के साथ ही प्रदोष काल में भी पूजा करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी की बरसेगी कृपा और घर पर होगा माँ लक्ष्मी का वास। बस कार्तिक पूर्णिमा के दिन करें ये काम। मान्यता है कि इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इसी तिथि पर भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार धारण किया था। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए भी कार्तिक पूर्णिमा का दिन उत्तम होता है। इस दिन इन कामों को करने से लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं और घर पर सुख समृद्धि का वास होता है। छह तपस्विनी कृतिका पूजा। कार्तिक पूर्णिमा पर रात में चंद्रोदय के बाद कार्तिक स्वामी की छह माताओं प्रीति, संतति, क्षमा, अनसुया, शिवा और संभूति की पूजा करनी चाहिए।
इन्हें ही छह तपस्विनी कृतिका कहा गया है। इनकी पूजा करने से मां लक्ष्मी की कृपा से घर अन्न, धन, वैभव, ऐश्वर्य आदि से भर जाता है। पीपल वृक्ष की पूजा। कार्तिक पूर्णिमा के दिन पीपल वृक्ष की पूजा जरूर करें। इस दिन पीपल वृक्ष में जल और दूध अर्पित कर धूप दीप दिखाने से पापों से मुक्ति प्राप्त होती है। इस दिन अपने घर में तोरण और रंगोली बनाएं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर के मुख्य द्वार पर फूल और तोरण लगाएं, साथ ही रंगोली बनाएं। इसके अलावा मुख्य द्वार पर दीपक जलाएं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन मुख्य द्वार पर ये काम करने से घर पर मां लक्ष्मी का आगमन होता है। दीपदान अवश्य करें। कार्तिक पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दीपदान जरूर करें। इस दिन लोग संध्या में गंगा घाट के किनारे दीपदान करते हैं, लेकिन आप नदी, तालाब और झील आदि में भी दीपदान कर सकते हैं। इसके साथ ही इस दिन आंगन और तुलसी में भी दीप जलाएं। इस दिन तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए भी दीपक जलाया जाता है। एक दिए में तीन सौ पैंसठ बाती रखकर शाम के समय दीपक अवश्य जलाए। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले।